सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएं।
Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप देख रहे हैं ये वीडियो लेक्चर सीरीज कोर्स 504 और कोर्स 505 के लिए। तो अगर आपने अभी तक के पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं 504 और 505 के, तो उन्हें देखिए, अपनी तैयारी शुरू कीजिए। इसी वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक मिल जाएगी जहां आप 504 और 505 के अभी तक के सभी लेक्चर्स देख सकते हैं, तो ज़रूर देखिए उन्हें। आज इस लेक्चर में आगे बढ़ते हैं और कवर करते हैं अपना अगला टॉपिक। कोर्स 504 का टॉपिक है ये, ब्लॉक वन का टॉपिक नंबर है ये 4.3.3, इकाई 4 का ये टॉपिक है, ब्लॉक वन का, कोर्स 504 का, Unit 4 का। तो इस टॉपिक का नाम है अवधारणा का खाका तैयार करना, यानी कि कॉन्सेप्ट मैपिंग की यहाँ पर बात की जा रही है। अभी हम जो पिछले लेक्चर्स में आपने देखा होगा, हम लोग अभी अप्रोचेस पढ़ रहे हैं, यानी कि गणित सिखाने की एक तरह से पद्धतियां कह सकते हैं, तरीके कह सकते हैं, तो वो हम यहाँ पर समझ रहे हैं। उसके अंतर्गत ये अगला पॉइंट है अवधारणा का खाका तैयार करना, यानी कि कॉन्सेप्ट मैपिंग एक टेक्निक होती है जिसके जरिए आप विद्यार्थियों को गणित सिखा सकते हैं। तो वहाँ यहाँ पर उसी चीज़ की बात की जाएगी। तो कॉन्सेप्ट मैपिंग को लेकर आपने कहीं ना कहीं ये शब्द सुना होगा, अवधारणा का खाका तैयार करना। तो इसकी तरफ बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि विद्यार्थी गणित में कई तरह के कॉन्सेप्ट सीखते हैं जो स्टूडेंट होते हैं, और कई कॉन्सेप्टों को समझते हैं, सीखते हैं। और सीखने के बाद आपने देखा होगा कि वो सीख जब जाते हैं, मान लीजिए किसी और एक टॉपिक के बारे में सीख गए, एक कॉन्सेप्ट जो उन्होंने उनको आपने बताया, एक अवधारणा को समझाया, वो सीख गए, वो तो वो सीख जाते हैं, लेकिन जब इन कॉन्सेप्ट को, इन चीज़ों को जो उन्होंने सीखा है किसी टॉपिक के बारे में, किसी इकाई में, किसी कॉन्सेप्ट के बारे में, तो इसको वो आगे के अगली और चीज़ों से कैसे जोड़ सकते हैं, उन कॉन्सेप्ट को और दूसरे कॉन्सेप्ट के साथ उनका कैसे संबंध बना सकते हैं और उनका उपयोग कर सकते हैं, ये करने में उन्हें बड़ी दिक्कत पेश आती है। यानी कि इसमें वो एक तरह से संबंध बनाना नहीं सीख पाते कि किस तरह के गणित के जो कॉन्सेप्ट हैं जो वो सीख रहे हैं उन्हें दूसरी चीज़ों में इस्तेमाल करेंगे तो वो और समस्याओं को सॉल्व कर पाएंगे। तो ये समस्या आती है। यहाँ पर बताया गया है कि आ, कोई भी अवधारणा गणित में पृथक्करण की पृथक्करण नहीं करती है, और गणित की एक विशेष अवधारणा गणित की विभिन्न शाखाओं से आंतरिक रूप से जुड़ी हुई है। तो जो जो मैंने अभी आपको बताया कि गणित का कोई भी कॉन्सेप्ट आप सीख रहे हैं, कोई भी चीज़ हो, जोड़ना घटाना, परसेंटेज, रेशो, कुछ भी ले लें आप, वो कहीं ना कहीं आगे आपको किसी ना किसी और दूसरे कॉन्सेप्ट को समझने में, किसी और टॉपिक को, किसी और समस्या को हल करने में मदद करेगा आगे के चैप्टर्स में, आगे की क्लासेस में।
ये चीज़ होती है, ये आप सभी जानते ही हैं। तो ना केवल ये गणित में होती है, बल्कि गणित के जो कॉन्सेप्ट हैं वो दूसरे सब्जेक्ट के साथ भी जाकर जुड़ते हैं। विज्ञान, सामाजिक विज्ञान या और भी कोई कॉन्सेप्ट हो सकते हैं जो हमको देखने मिलता है कि गणित की जो कॉन्सेप्ट हैं, जो अवधारणाएं हैं, वो कई सब्जेक्ट में, फिजिक्स, केमिस्ट्री, कई जगहों पर जाकर हमको इससे आ, मदद मिलती है। ये आपने खुद भी देखा होगा। तो एक तरह से यही चीज़ बताई गई है। तो ये जो आ, कहना कहना चाहिए संबंध बनाने का जो कला है वो एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है सीखने में गणित को। तो इसी को एक तरह इस और इसको आ, मतलब कॉन्सेप्ट मैपिंग से हम इसलिए जोड़ सकते हैं क्योंकि कॉन्सेप्ट मैपिंग में इसका एक इस्तेमाल बहुत अच्छे से होता है। ये संबंध बनाना अगर हम सीख पाते हैं तो कॉन्सेप्ट मैपिंग बच्चों को सिखा दी जाए तो वो बहुत कुछ बेहतर कर सकते हैं। इसका एक उदाहरण यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। यहाँ पर एक चतुर्भुज की कॉन्सेप्ट को यहाँ पर एक एक उसका मैप दिया गया है, कॉन्सेप्ट मैपिंग ऑफ ऑफ यहाँ पर एक चतुर्भुज की बताई गई है। तो ये देखिए, आप इस डायग्राम को थोड़ा इत्मीनान से समझिएगा। यहाँ पर देखिए ये बताया गया है कि यहाँ पर देखिए चतुर्भुज बताए गए हैं, चतुर्भुज के कॉन्सेप्ट को लिया गया है। तो उसमें से लकीरें आप देखें जरा, जिस तरह से एरो यहाँ पर तीर के निशान बनाए गए हैं, तो आप ये देखेंगे कि एक चतुर्भुज की अगर हम बात करें तो उसमें से कितनी सारे कॉन्सेप्ट निकल के यहाँ पर आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर बताया गया है कि आमने सामनों की भुजा जिसकी समांतर होती है वो समांतर चतुर्भुज हो जाता है। अब अगर प्रत्येक कोण अगर किसी चतुर्भुज का समकोण है तो वो आयत की कैटेगरी में देखिए यहाँ पर बताया गया है आयत, और आयत से ही अगर कहना चाहिए प्रत्येक कोण समकोण है और उसके साथ साथ सभी भुजाएं बराबर हैं तो वो वर्ग हो जाता है। देखिए यहाँ पर स्क्वायर बताया गया है, इसके सभी कोण समकोण होते हैं और चारों भुजाएं इसकी बराबर होती हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और भी बताए गए हैं समचतुर्भुज यदि प्रत्येक कोण समकोण है, उसको मतलब कहने का मतलब यह है कि इस कॉन्सेप्ट मैपिंग से आप ये समझिए कि लिया तो हमने चतुर्भुज सीख रहे हैं, बच्चों को चतुर्भुज के बारे में सिखाना, लेकिन चतुर्भुज से को सिखाते सिखाते आप उसी में से कितनी और चीज़ें चतुर्भुज के बारे में सिखा सकते हैं, समानांतर चतुर्भुज के बारे में, आयत के बारे में, कोण के बारे में, समकोण के बारे में, समचतुर्भुज के बारे में। तो चतुर्भुज एक ही है, लेकिन अगर ये कॉन्सेप्ट मैपिंग अगर बच्चे सीख जाते हैं कि किस तरह से एक चीज़ जो हम सीख रहे हैं वो और चीज़ों में किस तरह से जुड़ते हुए नया कॉन्सेप्ट बनाती है, तो वो ये कला सीख जाते हैं। तो वो आप देखेंगे कि जब आप एक सवाल या एक कॉन्सेप्ट या एक कोई चीज़ उनको सिखाएंगे गणित की, तो वो उसको और चीज़ों से जोड़कर नई कई चीज़ें खुद से ही सीख सकते हैं। आप भी उनमें इसकी मदद कर सकते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट मैपिंग का कॉन्सेप्ट यही है, अवधारणा का खाका तैयार करना। तो यानी कि एक टॉपिक लिया हमने चतुर्भुज, और उससे देखिए कितनी सारी चीज़ों के कॉन्सेप्ट बच्चों को सिखाने के योग्य हम बना सकते हैं। जब ये वो खुद करने लगते हैं तो आप सोचिए उनको कितना अच्छा ज्ञान मैथमेटिक्स का हो सकता है और क्या-क्या वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर किसी अवधारणा का खाका तैयार करने के लिए विभिन्न तरीकों से बनाकर हम किसी विशिष्ट अवधारणा को बनाया जा सकता है। तो यही मैंने आपको बताया कि एक कॉन्सेप्ट को लेकर उसमें से चीज़ लेकर अगले कॉन्सेप्ट की हम रचना कर सकते हैं और उसको सिखा सकते हैं, ये इसमें बताया गया है। विभिन्न प्रकार के जो मानचित्र हैं, मैप्स हैं, उसको विकसित कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो ऊपर डायग्राम दिया गया है वो केवल लिमिटेड नहीं है, आप चाहें तो इसमें से और कई कॉन्सेप्ट बना सकते हैं, बच्चे जोड़ सकते हैं इसमें। ये निर्भर करता है कि बच्चे का जो कॉन्सेप्ट है, यानी कि जो उसका लॉजिक है वो कितना डेवलप है, कितना उसकी समझ है किसी टॉपिक को लेकर, किसी कॉन्सेप्ट को लेकर, तो उसके आधार पर निर्भर करता है कि बच्चा उसमें से कितनी मैप्स एक तरह से ये बना पाएगा, कितने संबंध वो जोड़ पाएगा यहाँ पर। तो यही होता है, अगर बच्चे ये नहीं सीखते हैं, केवल एक ही टॉपिक को उतना ही लिमिटेड रह जाते हैं, तो ये जो जोड़ने की क्षमता है उनको वो नहीं आ पाती है। तो उससे क्या है, उनका ज्ञान लिमिटेड रह जाता है और वो किताबी ज्ञान तक सीमित रह जाता है एक तरह से, अगर मैं अपनी तरफ से ये बात करूँ तो। तो अवधारणा मानचित्र जो भी हैं, यानी कि कॉन्सेप्ट मैप्स जो भी हैं, विद्यार्थियों द्वारा खोजे गए संबंधों का एक स्थूल अभिलेख प्रदान करता है। तो यानी कि ये विद्यार्थियों की जो सोच समझ है, उसने कितना समझा, उसका एक प्रमाण होता है। ये जो कॉन्सेप्ट मैपिंग हम करते हैं यहाँ पर विद्यार्थियों से करवाते हैं, तो बच्चों के ज्ञान को कैसे संगठित करना है, उसको संबोधित करना है, अवधारणा का जो मानचित्र बच्चों की समझ की गहराइयों से महत्वपूर्ण व्यवहारिक ज्ञान को उपलब्ध करा सकता है। तो यही है कि अगर बच्चे इस चीज़ को समझकर चीज़ें करेंगे तो जो एक व्यवहारिक तौर पर ज्ञान जो आम ज़िंदगी में उन्हें काम लेना है वो बहुत उनको आ जाता है, सटीकता और क्षमता उनकी दिखती है इसमें। और वेन डायग्राम्स भी आपने इस तरह के बनाए होंगे तो वो भी इसी तरह का कॉन्सेप्ट होते हैं। गणित के जो वेन डायग्राम है वो भी एक तरह का अवधारणा का कॉन्सेप्ट मैपिंग का ही एक हिस्सा है। तो ये यहाँ पर बताया गया है। तो I am sure आप कॉन्सेप्ट मैपिंग को, अवधारणा के खाका तैयार करने को समझे होंगे और इसी तरह से विद्यार्थियों को समझाइए। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, इसमें अगली अप्रोच की तरफ अगली विधि है जो कि है 4.3.4 क्रियाकलाप आधारित अधिगम। अब देखिए, क्रियाकलाप आधारित अधिगम के बारे में हम पहले के कोर्सेज में भी चर्चा कर चुके हैं 501 से 503 के बीच में, और इससे काफ़ी कुछ आप वाकिफ होंगे। तो देखिए, क्रियाकलाप आधारित अधिगम यानी कि एक तरह से एक्टिविटी बेस्ड हो सकता है, प्रैक्टिकल बेस्ड, जिसे आप कुछ भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, आपने ये चीज़ काफ़ी महसूस की होगी, जब भी कोई चीज़ बच्चों को कक्षा में क्रियाकलाप के द्वारा, यानी कि कोई एक्सपेरिमेंट के द्वारा, कोई प्रैक्टिकल के द्वारा, कोई एक्टिविटी के द्वारा समझाई जाती है, तो बच्चा उसको बहुत अच्छे से समझ पाता है। इसका कारण यह है कि बच्चा अपनी जो भी ज्ञानेंद्रियाँ हैं, जो उसके सेंसेस हैं, उनका उपयोग करना पसंद करता है। और एक्टिविटी जब भी कराई जाती है, कोई प्रैक्टिकल कोई भी कराया जाता है, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग जो होती है, उसमें क्या है, बच्चे इन्वॉल्व होते हैं। तो जब इन्वॉल्व होते हैं किसी चीज़ में तो उस पर पूरा ध्यान टिकाते हैं और उसमें रुचि भी उनकी पैदा होती है। बच्चे सूचनाओं को निष्क्रित या निस निष्क्रियता से सीखने की अपेक्षा सक्रिय हो जाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, जब कोई प्रैक्टिकल कर रहा होगा बच्चा या एक्टिविटी के जरिए सीख रहा होगा तो उसमें उसका एक्टिव पार्टिसिपेशन होता है, वो उसका हिस्सा बनता है, खोज करने की कोशिश करता है, अपना कुछ योगदान देने की कोशिश करता है। तो ये एक बहुत बेहतर व्यवस्था है सिखाने की, बच्चों को मस्तिष्क के लिए भी बेहतर बेहतर है ये, और रुचिपूर्ण बनाने में भी बहुत अच्छा एक साधन है, एक तरीका है। तो स्व अधिगम को बढ़ावा देने के लिए बच्चे की जो भी पसंदीदा शैक्षिक सामग्री है, एजुकेशन मटेरियल है, या बच्चे की जो कहना चाहिए एक प्रकृति होती है, बच, हर बच्चे का एक सीखने का तरीका होता है, उसकी क्षमता होती है, उसका कौशल होता है, उसके अनुसार ये आ, उसको अनुमति देता है कि वो क्रियाकलाप को अपनाए, या आप भी उसको उसी के अनुसार एक्टिविटी कराइए जो बच्चा जिस इंटरेस्ट से सीखता है, जिसमें उसको ज़्यादा इंटरेस्ट है जिस टाइप की चीज़ों में, तो वो उससे बेहतर ग्रेस्प कर पाता है, बेहतर ग्रहण कर पाता है चीज़ें। विद्यालय स्तर पर गणित के जो भी क्रियाकलाप हैं उसमें हम जानते हैं खेल हो सकते हैं, पहेलियाँ हो सकती हैं, कार्यपत्रिका इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं, कागज़ को मोड़ना, काटना। अब इसका कोई लिमिट नहीं है, आप जितने क्रिएटिव होंगे उतनी टाइप की चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैप्स हो सकते हैं, कई चीज़ें ऐसी में हैं। तो यही सब एक्टिविटीज़ जो आप करवाते हैं, आप करवाते भी होंगे शिक्षक होने के नाते, तो ये हाँ, यहाँ उन्हीं चीज़ों की बात की जा रही है। एक उदाहरण यहाँ पर दिया गया है कि आप मान लीजिए कि ए प्लस बी स्क्वायर का एक A square plus B square plus two A B जो फार्मूला होता है उसको सिखाना चाहते हैं, तो इसको आप साधारण तरीके से तो बताते ही हैं, लेकिन अगर चाहें तो इसको एक मतलब शीट के ज़रिए, थर्माकोल की शीट हो, उस पर देख लिखा हुआ है यहाँ पर cutter, glaze paper, sketch pen का उपयोग करते हुए देख सकते हैं आप। एक डायग्राम भी दिया हुआ है। तो थर्माकोल के ज़रिए ए प्लस बी स्क्वायर के कॉन्सेप्ट को, यानी कि जो फॉर्मूला है उसको समझा सकते हैं एक प्रैक्टिकल चीज़ के माध्यम से, जिसको बच्चा देख पाएगा, समझ पाएगा, ऑब्जर्व कर पाएगा। तो ये एक सिखाने का एक तरीका हो सकता है जो एक्टिविटी के ज़रिए सिखाने का, तो वो उससे जल्दी ग्रैस्प कर पाएगा जब थर्माकोल की शीट के ज़रिए आप डिवाइड करते हैं और इस तरह से इस कॉन्सेप्ट को, इस फॉर्मूला को समझाते हैं जो आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर। इसी तरह के कई एग्जाम्पल हो सकते हैं। मान लीजिए कि कक्षा चार का बच्चा है, उसको त्रिभुज सिखाने के लिए आप तीन तीलियों का, जो माचिस की तीलियां हैं उसका उपयोग करते हैं, और त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होता है, बड़ा होगा होता है, इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट समझा सकते हैं। कागज़ को मोड़कर और कागज़ को काटने की प्रक्रिया से आप ये समझा सकते हैं कि त्रिभुज के कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो कहने का मतलब ये इस तरह की कई चीज़ें हैं जो आपने कई स्कूल में देखी भी होंगी, आप सब परिचित ज़्यादा होंगे, शिक्षक भी हैं तो आप इस चीज़ से संबंध बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ों के जरिए बच्चों को जब सिखाते हैं तो वो जिज्ञासु बनते हैं, एक उनमें उत्सुकता आती है और वो रुचि उनके मन में आती है इसके लिए। तो ये जो अनुभव अनुभव के आधार पर जो अधिगम होता है, अनुभवात्मक अधिगम, ये एक ऐसी प्रणाली है जिसमें क्रियाकलाप में जो विद्यार्थी व्यस्त रहते हैं और समीक्षा करते हैं चीज़ों की, व्यवहारिक ज्ञान और अधिगम का उपयोग करते हैं, यानी कि जो उन्होंने प्रैक्टिकली सीखा है उसका उपयोग करते हैं, और अनुभव से जो चीज़ सीखी जाती है वो हमेशा साथ देती है, ये आप जानते हैं। और व्यवहार में परिवर्तन में और कई तरह से उनको सक्षम बनाने में, कौशलों का विकास करने में अनुभवात्मक अधिगम एक महत्वपूर्ण होता है। तो ये एक डायग्राम भी यहाँ पर दिया हुआ है, ये उन स्टेप्स के बारे में है जो अभी हम, हम पढ़ेंगे। तो मैं आपको डायरेक्ट स्टेप पढ़ाता हूँ, बता देता हूँ यहाँ पर इसके क्या कॉन्सेप्ट हैं। जो डायग्राम में दिए गए हैं वही यहाँ पॉइंट वाइज नीचे दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ बताया गया है कि अनुभव अनुभवात्मक अधिगम चक्र की जो पांच क्रमिक अवस्थाएं होती हैं, तो जो एक्सपीरियंस से जो बच्चे सीखते हैं वो उसकी पांच स्टेजेस यहाँ पर बताई गई हैं इस प्रकार के अधिगम की। तो पहला है अनुभव करना। तो देखिए जब भी कोई क्रियाकलाप आप उनको एक्टिविटी उनसे करवाते हैं, उनको उसमें शामिल करते हैं, तो सबसे पहले वे उनको एक अनुभव होता है और उस अनुभव के आधार पर वो सीखते हैं कि उन्होंने खुद क्या ऑब्जर्व किया और क्या सीखा। तो ये एक बहुत अच्छा शुरुआत होती है। उसके बाद है प्रकाशन। जब बच्चे कोई भी क्रियाकलाप एक्टिविटी कर रहे होते हैं, उनको वो चीज़ का अनुभव हो जाता है कि इसमें क्या हो रहा है, तो अनुभव के दौरान उन्होंने क्या सीखा, कैसा महसूस किया, यह जानकारी को वो आपस में बांटते हैं। तो इस प्रकार से आपस में बांटने को एक तरह से प्रकाशन कहा जाता है। जो अनुभव उन्हें हुआ, जो उन्होंने सीखा, इसको प्रकाशन कहते हैं, जब वो शेयर कर रहे हैं अपनी नॉलेज। तीसरी है प्रक्रिया बनाना। तो अब इसके बाद देखिए ये चरण में जो चीज़ होगी वो ग्रुप में होगी। जब वो अपना ज्ञान बांट रहे हैं दूसरों के साथ में, तो बाकी सदस्यों के साथ ग्रुप में जो हैं उनसे चर्चा करेंगे और जो अनुभवों का एक व्यवस्थित मूल्यांकन करेंगे। यानी कि अब सबके जो अनुभव हैं उनका एक मूल्यांकन किया जाएगा, वो आपस में इस चीज़ को एनालाइज करेंगे कि क्या चीज़ें सही हैं, किन चीज़ों को लिया जाए। तो सामान्यीकरण, सामान्यीकरण इसका अगला पॉइंट आता है। इसमें जो अनुभव करने के बाद और जो प्रक्रिया बनाने के बाद जब वो डिस्कस करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, फिर उसमें से इस चीज़ के प्रति जागरूक होते हैं कि आखिर हमें किस बात पर ज़्यादा ध्यान देना है, कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट निकल के आते हैं, उन पर ध्यान केंद्रित कैसे करें। तो उनको महत्वपूर्ण आइडेंटिफाई करना, उनको अलग करना और फिर लागू करना। तो अंतिम अवस्था यही है कि जब वो सामान्यीकरण कर देते हैं तो जो कॉन्सेप्ट उनने फाइनलाइज किए हैं, जो जिस पर वो एग्री हुए हैं, उसको लागू कर देना और अध्यापक इनमें उनकी सहायता करते हैं कि हाँ इसमें क्या सही है क्या गलत है, उस पर एक मोहर लगा देते हैं कि ये बिल्कुल सही किया है आपने, आप सही इसका आपने नतीजा निकाला है। तो ये चीज़ होती है। आप गणित की ब्याज की, मान लीजिए एक एग्जांपल दिया है कि गणित की ब्याज की दर को सिखाना चाहते हैं, यानी कि इंटरेस्ट रेट के कॉन्सेप्ट को सिखाना चाहते हैं, तो आप उनसे कह सकते हैं कि आप अपने घर में बच्चों से कह सकते हैं कि माता-पिता की जो बैंक की पासबुक है उसको देखिए, समझिए किस तरह से इंटरेस्ट उनको मिलता है, किस तरह से घटता बढ़ता है। तो ये वो अपने अपने आधार पर सीख कर जब आते हैं, फिर डिस्कस करते हैं बच्चों के साथ में, औरों के साथियों के साथ में, फिर फाइनल करते हैं कि अ, क्या इंटरेस्ट किस तरह से रेट्स बढ़ती हैं और उस पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उन पॉइंट को लेकर फाइनलाइज करते हैं कि ये होता है, इस तरह से इंटरेस्ट और ब्याज की दर बढ़ती है या ब्याज के दर के ये नियम या कॉन्सेप्ट हैं। तो एक तरह से एक संपूर्ण ज्ञान उनको मिल जाता है, ये अनुभव के आधार पर जो चीज़ें उनसे करवाई जाती हैं। तो ये क्रियाकलाप आधारित अधिगम और अनुवन-, अनुभवात्मक अधिगम जो इसमें जुड़ा हुआ है उसके अंतर्गत बच्चे सीखते हैं। तो यहाँ दो कॉन्सेप्ट हमने समझ लिए हैं, एक है, अ, अवधारणा का खाका तैयार करना, कॉन्सेप्ट मैपिंग, और दूसरा है एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग और अनुभव पर आधारित लर्निंग एक तरह से। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ये सारी विधियों को आप अच्छे से पढ़िए क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी मैं पेपर्स में, तो इनको इत्मीनान से समझिए। आई एम श्योर आपको सरल लग रही होंगी ये समझाने के अनुसार। तो आपको अगर पसंद आ रहे हैं ये सारे प्रयास मेरे, तो आप ज़रूर इनको लाइक कीजिए, औरों तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए इन्हें, और आगे के लेक्चर्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को ज़रूर ज़रूर दबाइए। Thank you.